गुरुजी, बहुत सारे भक्तों का प्रश्न है कि हम ओसारा कैसे बनाएं। गुरुजी, भक्तों का कहना है कि आज एक बार गुरुजी हमें खुद से ओसारा बनाकर दिखाएं, जिससे कि उसमें हमसे कोई त्रुटि ना हो।
देखिए, सबसे पहले तो आप लोगों के लिए खुशखबरी है कि हम लोग मेहंदीपुर जा रहे हैं। आपको पता है हम लोग मेहंदीपुर जा रहे हैं दो तारीख तीन तारीख को, चार को हमारी वापसी होगी। आप लोगों के लिए खुशखबरी है, लेकिन जाने से पहले आपको ओसारा बनाना होगा। ओसारे बनाने से पहले आपको ओसारे का मतलब समझना होगा। मेहंदीपुर जाने से पहले ओसारा बनना बहुत ज़रूरी है। बिना ओसारे के मेहंदीपुर नहीं जाते। हमें 20 सालों का अनुभव है। 20 सालों में जितनी बार भी हम मेहंदीपुर गए हैं ओसारा बना करके गए हैं। बिना ओसारे के हम मेहंदीपुर नहीं गए। मेहंदीपुर का सबसे पहला नियम है। जो लोग मेहंदीपुर के बारे में जानते हैं वो इतना जानते हैं कि मेहंदीपुर नियम पर काम करता है। वहाँ पर अर्जी लगती है, दरखास्त लगती है, वहाँ पर भोग लगते हैं, संकट करते हैं, संकट कैद होते हैं, संकटों को फांसी में सज़ा दी जाती है। वो सब के पीछे एक ही काम होता है, वो आपके घर से दरखास्त होती है और ओसारा का काम करता है। ओसारा किस लिए काम करता है? ओसारे में नारियल काम करते हैं। एक नारियल ये होता है, इसे जटाधारी नारियल बोलते हैं। और ये जटाधारी नारियल होता है, इसको हिला के देखो तो इसमें बजता है। इसे एक नारियल ये होता है, इसे बाजना नारियल बोलते हैं, ये बजता है। और इस बाजना नारियल को होता है, इसमें से आप कोई सा भी नारियल ले सकते हैं। ज़्यादा बेहतर बाजना नारियल होता है। अगर बाजना नारियल मिल जाए तो उससे बेहतर बात नहीं है। आपको बाजना, एक बाजना नारियल लेना है और इस नारियल के साथ साथ आपको क्या क्या लेना है, आपको लेने हैं चारों कोनों में, घर के चारों कोनों में पीले चावल। ये पीले चावल हैं, ये चारों कोनों में इकट्ठे करने हैं। और पीले चावल के बाद आपको लेनी है 21 काली मिर्च और इसके बाद लेनी है आपको सात लौंग। सात लौंग के बाद लेनी है राई और राई के बाद दस रुपये का सिक्का सिक्का या दस रुपये का नोट। ये सारा का सारा आपने ले लिया और जैसे आपने लिया, अब इसका क्या करना है, आपको इसको तैयार करना है। तैयार करने के लिए आपको एक कपड़ा चाहिएगा, वो लाल रंग का कपड़ा। इस लाल रंग के कपड़े में आपको सबसे पहले इसमें चावल डालने हैं। जैसे आप देखेंगे ये रहा, चावल डालने हैं और ये चावल थोड़े से डालने हैं और चारों कोनों के एक कटोरी में मिक्स कर लेना है। और फिर आपने जो 21 काली मिर्चें ली हैं वो काली मिर्चें आपने इसमें डाल देनी है। फिर 10 का सिक्का डाल देना है और ये सात लौंग डाल देनी है और इसके साथ साथ आपने राई डाल देनी है। ये सारी बचे हुए चावलों को आपको जल में प्रवाह करवा देना है और इनको आपने इस प्रकार से गांठ मार देनी है और इस प्रकार से उसको गांठ मारनी है चावलों को। ये जो बनता है एक कोने में इस प्रकार से इसको गांठ मारो और इसमें पीली थोड़ी सी घर की मिट्टी मिट्टी जरूर लेना, चावलों के साथ थोड़ी थोड़ी मिट्टी लेना, चारों कोनों की मिट्टी भी इसमें जरूर करनी है। और अब क्या करना है, इस नारियल को लेना और नारियल को लेने के बाद इस नारियल को लपेट लेना है ऐसे।
और इसका गांठ भी मार सकते हैं कपड़े में आप, और या फिर आप एक कलावा लेकर के और इसको कलावे के साथ ऐसे अच्छे ढंग से लपेट करके इसको आप गांठ मारिए ऐसा करके। और इसको करने के बाद फिर बाबा के चरणों में रखिए ऐसे। बाबा के चरणों में रखने के बाद फिर बाबा से प्रार्थना करिए कि हे बालाजी महाराज, हम लोग मेहंदीपुर जा रहे हैं, हमारे कोई भी संकट हो, घर पे हो, परिवार पे हो, कारोबार पे हो, किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो, कोई भी रोग हो, कोई भी दोष हो, किसी प्रकार का वास्तु दोष हो, रोग दोष, कोई भी चीज़ हो, किसी प्रकार की करी कराई हो, ओपरी पराई हो, हे बाबा सारी की सारी व्याधा, सारी की सारी वो सब इसमें आप अपने चरणों में लें। और हम आ रहे हैं मेहंदीपुर, सारे के सारी चीज़ें मेहंदीपुर चलें। और ऐसा कह करके आपने इसको साथ में ले लेना है। और जब अब अपने परिवार के ऊपर से घड़ी की तरफ से, जैसे अपने
जो संकट वाला व्यक्ति होता है उसको अपने ऊपर से कितनी बार बारना है?
देखिए कम से कम तो सात बार वारा जा सकता है और इक्कीस बार भी वार सकते हैं आप, दोनों में से कोई सा भी वारें। सात बार, इससे नीचे नहीं वारना आपको, सात बार या इक्कीस बार, सात या इक्कीस, या तो सात बार वारें या फिर इक्कीस बार वारें, लेकिन वारना आपको घड़ी की सुई की तरफ को होगा। ऐसे जैसे जैसे आपको इसको उतारा करते हैं, इसको ओसारा बोलते हैं। जैसे आपका ओसारा बन जाता है उसके बाद से आपको इसे मेहंदीपुर छोड़ना होता है। गलती से भी इस ओसारे को दाएं बाएं मत छोड़िएगा। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, ओसारा बना लेते हैं और इसको फिर वो ऐसे छोड़ आते हैं। वहाँ से अगर आप ऐसे मत करिएगा, ओसारा बनाते हैं तो केवल ये मंदिर मेहंदीपुर के नाम का है, नहीं तो ये संकट जो अगर इसमें कैद होता है, जो भी चीज़ होती है वो आपको परेशान करेगी बाद में, आने वाले वक्त में आपको बहुत बड़ा नुकसान झेलना पड़ेगा। आप इसको सीधा मेहंदीपुर छोड़िए, mehandipur balaji में छोड़ के आइए। और mehandipur balaji में जैसे जाते हैं तो ओसारा वहाँ पर संकट को कैद करवाने में ओसारा सबसे बड़ा योगदान काम करता है। तो देखिए अब यहाँ तक आपको समझ में आ गया ओसारा बनता कैसे है। अब ओसारा बनने के बाद जब आप सारी के सारी बीमारियों को जब इसमें कहते हैं कि देखिए नारियल की भेंट दी जाती है। नारियल तीन प्रकार के होते हैं। एक तो नारियल होता है कच्चा, जिसे माता के ऊपर चढ़ते हैं, गिरी वाला नारियल होता है, उसको भेंट जब हम शुभ काम करते हैं तो उसमें करते हैं। जब हम संकट का काम करते हैं तो उस नारियल का उपयोग नहीं करते, पानी वाले नारियल का बिल्कुल भी उपयोग नहीं करते, वो भेंट के लिए काम करते हैं। हमेशा पूजा पाठ में जैसे हम संकट वाले काम में हमेशा बजने वाला नारियल या जटाधारी नारियल का उपयोग किया जाता है। नारियल कोई सा भी हो, आपने दोनों नारियल को ले जाके उस नारियल को ले लो, चाहे इस नारियल को ले लो, आपने जैसे उसारा बना फिर आप मेहंदीपुर चलते हैं और वारने से पहले पूरे परिवार के एक साथ पूरे परिवार को सिर जोड़ करके उनके ऊपर से वारे। अगर कोई किसी कारण से परिवार का सदस्य नहीं है घर पे, तो उसके नाम का दस रुपये हाथ में लें, फिर उसके ऊपर से वार लें और उस दस रुपये को जिस गुरुजी के माध्यम से जा रहे हैं वहाँ पर आप पहुँच करके उनके अनुसार कार्यक्रम करें। तो इसी प्रकार से ये ओसारा बनता है। यहाँ तक अगर आप पहुँच गए हैं तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं आप मेहंदीपुर बालाजी जाना चाहते हैं, कहीं ना कहीं आप संकट कटवाना चाहते हैं। तो ये तो है ओसारे से संकट काटने वाला। एक गुप्त रहस्य देने जा रहा हूँ, वो रहस्य ये है कि बाबा प्रचार करने वाले से बहुत खुश होते हैं। जब आप मेहंदीपुर जा रहे होते हैं ना, तब आप अपने आसपास के लोगों को बोलो कि हम मेहंदीपुर जा रहे हैं, हम मेहंदीपुर जा रहे हैं, हम मेहंदीपुर जा रहे हैं, हम मेहंदीपुर जा रहे हैं। तो हो सकता है कि आपका संकट कटे, लेकिन उसके साथ दूसरे का भी अगर संकट कट जाता है तो वो, वो भी आपको बड़ा फलीभूत होता है।
गुरुजी जैसे कहना है कि कि अगर आपकी गाड़ी में कोई सीट खाली है तो किसी ना किसी व्यक्ति को अपने साथ ज़रूर लेकर।
बिल्कुल, अगर आप कोई गाड़ी में कोई सीट है, आप अकेले जा रहे हैं, अब बीच सीट है, तो आप किसी को साथ लेके चलें, उसका फल देखिएगा आप कितना बड़ा फल मिलता है। आप खाली मत जाएं और डरें मत, संकट से मत डरें। मैं हूं और साथ में वहां पे बाबा हैं, साक्षात वहां बाबा प्रकट हुए हैं। और सब सुख लहें तुम्हारी शरणा, तुम रक्षक कहूं को डरना। डरना नहीं है, बाबा की शरण में आकर के किसी प्रकार का डर नहीं होना चाहिए। तो सारा बना करके जैसे आपने अपने वार करके चलना है और उसके बाद सीधा मेहंदीपुर जाना है। कोई रास्ते में फिर लहसुन प्याज नहीं खाना, परहेज करना है आपने। और फिर ये उसारा जैसे जैसे जिसके मार्गदर्शन में चल रहे हैं वैसा मार्गदर्शन करिएगा। और यहाँ तक वीडियो आपने देखी है तो लाइक जरूर करिए, शेयर करिए, अपने स्टेटस पे जरूर लगाइए, सब्सक्राइब करिए। जय श्री राम भक्तों, जय श्री राम, बोल बालाजी महाराज की।